आज हम बात कर रहे हैं वीएफ VFD के बारे में। VFD भाई क्या चीज़ है, कहाँ लगाते हैं, क्यों लगाते हैं, कैसे काम करती है, कैसे एक मोटर को भाई अरे कभी कम स्पीड से कभी तेज स्पीड से भाई ऑटोमेटिक कैसे काम करती है ये। हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका Skilled Hindustan Automation में। अरे ये ऑटोमेशन क्या है दोस्त? Skilled Hindustan का एक चैनल है जिस पे ऑटोमेशन से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस हैं और ये वीडियो आपके अपने मेन चैनल पर भी है और ऑटोमेशन चैनल पर भी है। आपके मेन चैनल पर है, इसलिए आप इसको देख पा रहे हैं। Skilled Hindustan Automation में क्या क्या है सर? वहाँ पर PLC के बारे में है, चीज़ों को ऑटोमेशन में कैसे चलाते हैं, यानी कि भाई ऑटोमेशन इंडस्ट्री ना आजकल बहुत बढ़ रही है। और आपको मैं कहूँगा अगर ये वीडियो देख रहे हो तो 100% आपको स्किल्ड हिंदुस्तान गूगल पर जाना है, Skilled Hindustan Automation, यूट्यूब पर जाना है Skilled Hindustan Automation. मैं लिंक विंक नहीं देने वाला हूँ, आप खुद सर्च कीजिए। फ्री PLC कोर्स भी है उसके ऊपर। आज हम बात कर रहे हैं वीएफ, VFD के बारे में। VFD भाई क्या चीज़ है, कहाँ लगाते हैं, क्यों लगाते हैं, कैसे काम करती है, कैसे एक मोटर को भाई अरे कभी कम स्पीड से कभी तेज स्पीड से भाई ऑटोमेटिक कैसे काम करती है ये, भाई जैसे जरूरत होती है उसके हिसाब से इतने फंक्शन, भाई क्या चीज है दोस्त। आज हम VFD के बारे में कोशिश करेंगे काफी कुछ सीखें और आप Skilled Hindustan Automation को फॉलो करोगे तो समझो कि बहुत कुछ फ्री में सीखने को मिलेगा। अभी हम चलते हैं आगे और सबसे पहले भाई VFD क्या होती है। VFD की फुल फॉर्म सर मेरे को पता है, वेरिएबल फ्रीक्वेंसी डिवाइस होती है। क्या होती है? Variable frequency device. तो ठीक है जी, इतना पता है काफी है, इसका मतलब आपका इंटरेस्ट है, आप कुछ आगे करना चाहते हो। VFD के बारे में पता लगे, ये देखो अलग अलग कंपनी की होती हैं, डेनफॉक्स की है और भी कई सारी कंपनी हैं, अलग अलग कंपनियों की VFD आती है, ABB है आपकी, डेल्टा है। भाई मैं किसी का प्रमोशन नहीं कर रहा हूं, मैं एक बेसिक सिस्टम के बारे में बता रहा हूं आपको कि बहुत सारी VFD आती हैं और काम सबका एक ही होता है। VFD का काम क्या होता है? एक ही होता है। भाई यहां पर क्या देखा हमने, ये आ गई हमारी VFD। क्या आ गई हमारी VFD। तो VFD भाई काम कैसे करती है, यहाँ क्या समझेंगे VFD काम कैसे करती है। सबसे पहले ये भाई काम कैसे करती है, कैसे स्पीड को कम ज्यादा कर लेती है, तो वो समझना जरूरी। इसके अंदर क्या ऐसा लगा रहता है जिससे ये सारी चीजें होती हैं। तो सबसे पहले इसमें क्या है हमारा, इसमें जो लाइट आती है ना, डायोड्स वगैरह लगे रहते हैं इसके अंदर, और ये क्या करती है, एसी को, हमारी जो एसी वोल्टेज आती है, एसी मतलब ऑल्टरनेट करंट जो होता है, एसी को डीसी में कन्वर्ट कर देती है। एसी को डीसी में सबसे पहले बदल देगी। जैसे हमारा इन्वर्टर में भी होता है, हमारी यूपीएस में भी हमने ये सारी चीजें देखी थी कि सबसे पहले जो सिस्टम था एसी से उसने डीसी में बदला था, तो ये भी क्या करता है, एसी से डीसी में बदल दिया। इसके बाद में क्या हुआ अभी नेक्स्ट स्टेप में हुआ हमारा, फिर इसमें फिल्टर लगते हैं, कैपेसिटर लगते हैं। जब डीसी सप्लाई बनती है ना तो दोस्त उसमें बहुत सारी ना कमियां होती हैं। कमियां किस तरह की कि भाई एक तो जब एसी से डीसी बनाते हैं तो हो सकता है कि वो 100% डीसी नहीं बनी, कुछ एसी वेव उसके अंदर रह जाती हैं, तो उसकी वजह से क्या होता है इक्विपमेंट में नुकसान पहुंच सकता है। तो हमने कैपेसिटर वगैरह लगा दिए, ये डीसी कैपेसिटर वगैरह लगा दिए, इसको बोलते हैं फिल्टर भी। इसके बाद हमने क्या किया, कैपेसिटर वगैरह लगा दिए, वो हो गया उसके बाद का स्टेप। उसके बाद में फिर आगे बढ़ते हैं, उसके बाद में क्या होगा अब जी, फ्रीक्वेंसी कंट्रोलर। भाई ये क्या चीज है, ये चीज होगा भाई सपोज यहाँ पर आप इसमें देख रहे हैं, एक डिस्प्ले सा देख रहे हैं, तो डिस्प्ले से अंदर तक एक कमांड जाती है जी, मैंने डाल दिया कि 30 फ्रीक्वेंसी पे चलाना है, तो ये हो गया फ्रीक्वेंसी कंट्रोलर। फ्रीक्वेंसी कंट्रोलर यहाँ पर लगा रहता है कि भाई कितनी फ्रीक्वेंसी चाहिए, जितनी चाहिए वो उस कंट्रोलर में यहाँ पर सेट करेंगे, वो आगे अपने सिस्टम को कमांड देगा उसी हिसाब से। और फिर क्या होगा इस उसके बाद में ये हमारी डीसी टू एसी में कन्वर्ट हो जाएगी। फिर डीसी से एसी में हमें कौन सी चाहिए है, एसी हमें चाहिए होती है, और फिर दोबारा से ये लास्ट में एसी में हमारी कन्वर्ट हो जाती है। और एसी में जैसे ही कन्वर्ट होती है, हमारे जो VFD है या जो हमारी मोटर वोटर लगी हुई है वो हमारी चलने लग जाती है। एक बार और रिव्यू कर लेते हैं भाई, देख लेते हैं। सबसे पहले भाई ये VFD है, VFD के अंदर हमने क्या किया, RYB घुसा दिए। RYB single phase और थ्री फेज दोनों में आती है, हमने इसमें RYB लगा दिए। अभी क्या हुआ, इस RYB को इसने एसी से डीसी बना दिया, एसी से डीसी बना दिया, फिर फिल्टर लगा दिए, कैपेसिटर वगैरह लगा दिए, जो डीसी सप्लाई थी वो फिल्टर होगी। फिर बीच में एक कंट्रोलर आ गया, भाई कितनी फ्रीक्वेंसी करनी है हमने, जैसे डिस्प्ले लगा है इससे, इसको बोला जी इतनी देनी है, उसी हिसाब से फिर ये जो डीसी से एसी में कन्वर्ट करके आगे हमारी मोटर को देता है। जब ये चेंज करता है तो खाली क्या फ्रीक्वेंसी चेंज होती है, फ्रीक्वेंसी के साथ हमारी वोल्टेज भी चेंज होती है, हमारी वोल्टेज भी कम होती है। और जो VFD यूज करते हैं इसमें पावर सेविंग हमारी बहुत होती है, पावर सेविंग बहुत होती है। दोस्त वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक करना, और चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना, और automation Skilled Hindustan automation नहीं देखा है तो उसको भी देख लेना। हमारे एक और चैनल है स्किल्ड हिंदुस्तान होम्स केयर, जिसमें भी बहुत कुछ मिलता है। और एक्सपेरिमेंट अभी तक स्किल्ड हिंदुस्तान एक्सपेरिमेंट नहीं देखा तो दोस्तों आपने क्या देखा है, बहुत सारी चीजें खोल खाल के हमने उसमें देख ली हैं। तो स्किल्ड हिंदुस्तान के सारे चैनल एक बार देखो, सब्सक्राइब करके रखो, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। यहाँ पर भी हमने क्या किया ना, जो सारी चीजें थी ना उसको एक बार और यहाँ पर मेंशन कर दिया है। भाई सबसे पहले ये सप्लाई आ गई, आर वाई बी आ गई, रेक्टिफायर में आ गई। ये क्या आ गई, आर वाई बी हमारी रेक्टिफायर के अंदर आ गई है, ठीक है। तो रेक्टिफायर के बाद क्या होगा, डीसी कैपेसिटर, डीसी सिस्टम ये आ गया। ये क्या करेगा, डीसी बस क्या करता है कि इसके अंदर कैपेसिटर लगे रहते हैं, जो हमारी पावर होती है ना उसको फिल्टर करता है। ये देखो तीन फेस आए हैं, उसके बाद में देखो पूरा सिस्टम ये लगा हुआ है। इसके बाद आगे कहाँ जाएगा, इन्वर्टर में जाएगा, इन्वर्टर में जाएगा। इन्वर्टर क्या करेगा भाई, हमारी जो डीसी थी, डीसी को दोबारा एसी में कर दिया, दोबारा एसी में कर दिया। और जब ये एसी में करता है तो जो हमारा कंट्रोल सिस्टम होता है वो रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो आउटपुट सप्लाई है वो हमें मिलती है। बहुत आसान है दोस्त, बहुत आसान है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं इसमें। तो आज की वीडियो में ना हम इतना ही बात करेंगे। अगली वीडियो में जो आपको Skilled Hindustan Automation पर मिलेगी उसमें और बहुत सारी बात करेंगे हम। क्या क्या बात करेंगे वो थोड़ा सा हम यहाँ पर देख लेते हैं कि जो VFD होती है उसका कहाँ पर यूज कर सकते हैं, VFD की जो स्पीड कंट्रोल करते हैं वो किस तरह होती है, इसका भाई जो टॉर्क कंट्रोल कैसे करते हैं, मोटर में जो कनेक्शन है उसके बारे में काफ़ी कुछ चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। इसके अलावा इसके अंदर जो VFD होती है भाई ऊपर ये पॉइंट दे रखे हैं, ये कैसे कैसे काम करते हैं, कहाँ से स्पीड कम होगी, कहाँ से ज़्यादा होगी, क्या कुछ होगा, उस चीज़ के बारे में भी बात करेंगे। और फाइनली लाइव VFD के ऊपर भी जाके आप लोगों को समझाएंगे कि कैसे कैसे होता है। कुछ प्रोग्राम्स भी, भी आपको बताए जाएंगे। भाई लोकल स्विच क्या होता है, लोकल ऑपरेशन, ऑपरेशन क्या होता है, फिर रिमोट ऑपरेशन क्या होता है, कम्युनिकेशन कंट्रोल क्या होता है, बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर आप सीखेंगे जो हमारी अगली वीडियो में आने वाला है। अगर आप अगली वीडियो देखना चाहते हैं तो Skilled Hindustan Automation पर जाइए, सब्सक्राइब करने के बाद साथ बेल आइकॉन दबाइए। अब मिलते हैं फ्रेंड अगली वीडियो में। जय हिंद, जय हिंदुस्तान।